जादुई सोने का बेटा। एक समय की बात है, एक गांव में मनीष नाम का एक गरीब किसान अपनी पत्नी कमला के साथ रहता था। उनकी कोई संतान नहीं थी। कमला बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति की औरत थी। वो भगवान से पूजा पाठ करते हुए हमेशा एक संतान की कामना करती थी और मनीष अपने खेतों में मेहनत करता और पैसे कमाने में जुटा रहता था। लेकिन किसी न किसी कारण से उसे जमींदारों और सेठ से कर्ज लेना पड़ता था, क्योंकि कभी बारिश की वजह से फसल खराब हो जाती थी और कभी सूखे की वजह से। एक दिन सेठ किशोर मनीष के घर आकर कहता है, हे मनीष, दो महीने से तुमने मेरे पैसे वापस नहीं किए। इससे पहले कि तुम कोई और बहाना ढूंढो, आज ही मुझे सारे पैसे चाहिए। सेठ जी, मैंने आपके आधे से ज़्यादा पैसे तो वापस कर ही दिए हैं ना, थोड़े रह गए हैं वो भी दे दूंगा। हाँ हाँ, कब से तुम्हारा ये रोना सुन रहा हूँ। मुझे मेरे पैसे वापस करो या फिर जब तक पैसे वापस नहीं करते ये घर गिरवी रख दो। ये बात सुनकर मनीष और उसकी बीवी हैरानी से एक दूसरे को देखते हैं। उन्हें समझ में नहीं आता कि वो अब सेठ के पैसे कैसे वापस करें, इसलिए वो मजबूरी में आकर सेठ के पास अपना घर गिरवी रख देते हैं। घर गिरवी रखते ही सेठ बहुत खुश होता है। हाँ, ये हुई ना बात। ऐसा कह के सेठ वहां से चला जाता है और मनीष की बीवी रोते रोते मनीष से कहती है,
अब और कितना सहना पड़ेगा हमें। इतनी मेहनत करने के बाद भी हमारा घर हमसे छिन गया। अगर आज हमारी कोई औलाद होती तो हमें कितना सहारा होता।
कोई बात नहीं कमला, मैं उस बंजर जमीन पे मेहनत करूंगा, देखना मैं वहां सोना उगाऊंगा, सोना। हाँ। ऐसा कहकर मनीष खेती के औजार लेकर अपनी बंजर जमीन की ओर चल पड़ता है। वो जैसे ही अपनी जमीन के पास पहुंचने वाला होता है, वो देखता है कि एक पेड़ के नीचे एक छोटा सा बच्चा बैठा हुआ था। वो रो रहा था। मनीष उस बच्चे के पास जाकर पूछता है, मेरे प्यारे बच्चे, क्या हुआ? तुम यहाँ अकेले क्यों बैठे हो और रो क्यों रहे हो? कहाँ है तुम्हारे माँ बाप? मनीष की बात सुनकर वो बच्चा कहता है,
मुझे बहुत प्यास लग रही है, मैं भटक गया हूँ।
बच्चे को रोता देख मनीष अपने पास जो पानी अपने पीने के लिए लाया था वो उस बच्चे को पिला देता है और उसे खाना भी खिलाता है। खाना खाते और पानी पीते ही वो बच्चा एकदम सुनहरे रंग में बदल जाता है। मनीष ये देखकर हैरान हो जाता है और वो डर के मारे पीछे हट जाता है।
आप घबराइए नहीं, आपने मेरी मदद जो की है। आप भी काफ़ी मुश्किलों से गुजर रहे हैं। आज से आप मेरे पिता और मैं आपका बेटा। मैं आपकी हर तरह से मदद करूँगा।
बच्चे की ये बातें सुन के मनीष की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो अपने साथ उस बच्चे को अपनी बंजर जमीन पर ले जाता है।
लेकिन जैसे ही वो सोने का बच्चा मनीष की बंजर जमीन पर कदम रखता है, वहां पर खेती लहलहाने लगती है। वहां पे अनाज और सब्जियां लहलहाने लगती हैं और वहां एक जगह से पानी भी निकलने लगता है। मनीष ये देखकर हैरान हो जाता है। मनीष उसी समय सोने के बच्चे को अपनी पत्नी के पास ले जाता है, जो घर में अपने कमजोर बैलों को चारा दे रही थी। लेकिन सोने का बच्चा जैसे ही बैलों को छूता है, वो बैल तंदुरुस्त हो जाते हैं। ये देखकर मनीष और उसकी पत्नी हैरान हो जाते हैं और उस सुनहरे बच्चे को अपना बेटा समझकर पालने लगता है। फसल बेचकर मनीष सेठ से अपने घर के कागज ले आता है। अब मनीष और उसकी बीवी की जिंदगी बदल चुकी थी, क्योंकि उन्हें एक संतान जो मिल गई थी, वो भी एक सुनहरे बालक के रूप में। श्यामपुर गांव में मोहन नाम का एक लकड़हारा रहता था। वो रोज जंगल में जाकर लकड़ियां काटता और उनसे तरह तरह की वस्तुएं बनाकर बेचा करता था। वो लकड़ी से काफ़ी अच्छी वस्तुएं बनाया करता था। इससे उसकी काफ़ी अच्छी कमाई होती थी। उसका काम सही चल रहा था। लेकिन एक साल काफ़ी बारिश हुई। बारिश होने के कारण पूरे जंगल में पानी भर गया और सारी लकड़ियां भी गीली हो गईं, जिसके कारण मोहन का काम बिल्कुल ही बंद हो गया और उसकी कोई कमाई नहीं हुई। कुछ दिन तो जैसे तैसे उसने अपने पास बचे पैसों से गुजारा कर लिया, लेकिन अब उसके पास पैसे खत्म होने लगे थे। अब उसे इस बात की चिंता सताने लगी कि उसका और उसके परिवार का क्या होगा। इसी चिंता के मारे एक दिन वो चारपाई पर बैठा अपने आप से ही बातें कर रहा था। एक महीना हो गया, ये बारिश बंद होने का नाम ही नहीं ले रही है। एक पैसा भी नहीं बचा है घर में। अब खेतों में जो सब्जियां उगाई थी वो भी सारी बारिश की वजह से पानी पानी हो गई। हे भगवान, ये किन पापों की सजा दे रहे हो आप? पता नहीं ये कब ठीक होगा। अपने पिता की बातें सुनकर उसके पास आके कहता है।
चिंता मत कीजिए पिताजी, जल्द ही सब ठीक हो जाएगा, आप निश्चिंत रहिए।
बेटे की बात सुनकर मोहन उसे गले लगा लेता है और दोनों सूखी रोटी खाकर सो जाते हैं। लेकिन रात भर मोहन के बेटे बिट्टू को नींद नहीं आती और वो सोचता है और भगवान से प्रार्थना करता है।
मेरे पापा बहुत दुखी हैं, वह पूरे साल इतनी मेहनत करते हैं। काश इस बारिश में एक ऐसा पेड़ उगे जिसमें रोटियां उगती हों। अरे हाँ, उससे सभी गांव वालों को भोजन की कभी कमी भी नहीं होगी।
भगवान से रोते रोते प्रार्थना करने के बाद बिट्टू भी सो जाता है। अगले दिन मोहन की जब नींद खुलती है, हे प्रभु, आज तो बारिश बंद हो जानी चाहिए, चलो बाहर चलकर देखता हूँ। मोहन घर से बाहर निकलकर देखता है तो खुश हो जाता है, क्योंकि बारिश बंद हो चुकी थी और धूप निकलने लगी थी।
तभी मोहन का दोस्त रामू उसे चिल्लाते हुए बुलाता है, अरे मोहन जल्दी आओ, जल्दी आओ भाई, एक चमत्कार हो गया, आकर देखो। अरे क्या हो गया रामू, इतना क्यों चिल्ला रहे हो? मोहन भागता हुआ अपने दोस्त के पास जाता है और जंगल में जाकर देखता है कि एक पेड़ पर रोटियां उगी हुई थी। वहां पर बाकी सभी गांव वाले भी जमा हो रखे थे। ये देखकर सभी हैरान हो रहे थे।
अरे अरे अरे, ये क्या, रोटियों का पेड़?
और उस पेड़ के आसपास के पेड़ों में तरह तरह की मिठाइयाँ और फल फ्रूट लगे हुए थे। हे प्रभु, ये क्या चमत्कार है, कभी तो पानी ही पानी और कभी पेड़ों पर रोटी और मिठाइयाँ। तभी मोहन का बेटा बिट्टू दौड़ा दौड़ा वहां आता है और अपने पिता से कहता है,
मैंने कहा था ना पिताजी, अब हम सब खुशी खुशी रहेंगे।
और अब सभी गांव वाले उन पेड़ों से रोटियां और मिठाइयाँ तोड़कर खाने लगते हैं, लेकिन वे लोग मेहनत करना नहीं छोड़ते और सभी खुशी खुशी रहने लगते हैं, क्योंकि उन्हें रोटियों की कोई चिंता नहीं थी। उनके पास जादुई रोटियों वाला पेड़ जो था। और बिट्टू हाथ जोड़कर भगवान का धन्यवाद करता है। छुपम छुपाई का खेल। एक गांव में चंदा नाम की एक लड़की अपनी मां के साथ रहा करती थी। उसके पिताजी का स्वर्गवास हो चुका था। वे लोग बहुत गरीब थे। चंदा की मां गांव में लोगों के घरों में काम करके अपना और अपनी बेटी चंदा का गुजर बसर किया करती थी। चंदा की मां चंदा को पढ़ाना चाहती थी, लेकिन गरीबी के कारण वो उसे स्कूल नहीं भेज सकती थी। स्कूल न जाने के कारण चंदा सारा दिन इधर उधर गांव में खेला करती थी। कभी कभी अपनी मां के साथ काम पर भी चली जाया करती थी। लेकिन वो गांव की बाकी लड़कियों को देखकर, उनके पास अच्छे अच्छे खिलौने और कपड़े देखकर अपनी माँ से कहा करती थी।
मामा, मुझे भी मीना जैसे कपड़े और गीता जैसी प्यारी सी गुड़िया चाहिए माँ। हाँ हाँ ठीक है बेटा, तू तो जानती है मेला लगने वाला है, वहाँ से मैं तुझे नए कपड़े और गुड़िया भी दिला दूंगी। अब जा, मुझे काम करने दे बेटा।
अपनी माँ की बात सुनकर चंदा खुशी खुशी ये कहते हुए वहां से चली जाती है।
मुझे मेले से नई गुड़िया और कपड़े मिलेंगे, माँ ने कहा है। हाँ।
चंदा की ये बातें बाहर खेल रही गीता और मीना सुन लेती हैं और वो दोनों उसे तंग करने के लिए अपने पास बुलाती हैं।
अरे चंदा, तुम इतना मेले का इंतजार मत करो, चाहो तो मेरे नए कपड़े और गुड़िया ले लो। क्या सच में ऐसा हो सकता है? हाँ हाँ, क्यों नहीं, बस तुम्हें मुझे छुपन छुपाई में हराना होगा।
अगर हम हारे तो हम तुम्हें देंगे और अगर तुम हारी तो तुम हमें दे देना। हाँ ठीक है, मुझे तुम्हारी शर्त बिल्कुल मंजूर है। मैं अभी छुपने जाती हूँ।
ऐसा कहकर चंदा छुपने की जगह तलाश करती हुई वहां से चली जाती है। तभी उसे एक बड़े पेड़ का खोखला तना नजर आता है। चंदा उस तने के अंदर छुपने के लिए चली जाती है, लेकिन वो जैसे ही उस तने के अंदर घुसती है वो सीधा गुफा के अंदर चली जाती है। चंदा घबरा जाती है।
हाँ, मैं कहाँ आ गई हूँ?
तभी चंदा को एक कोने से ढेर सारी रोशनी नजर आती है। चंदा उस रोशनी की तरफ जाती है और देखकर हैरान रह जाती है कि वहां तो काफी सारा सोना, चांदी और जेवर पड़े थे।
हाँ, इतना सारा सोना।
तभी उसे अचानक सोने चांदी के ढेर के बीच एक गुड़िया नजर आती है। चंदा जैसे ही गुड़िया को उठाती है वो गुड़िया एक खूबसूरत देवी में बदल जाती है। चंदा ये देखकर डर जाती है, लेकिन वो देवी उससे कहती है।
चंदा घबराओ नहीं, मैं देवी हूँ। एक राक्षस ने मुझ पर अत्याचार किया और मुझे इस गुड़िया में कैद कर दिया। तुमने मुझे आज़ादी दी है, अब तुम जितना चाहो उतना सोना लेकर जा सकती हो। सामने देखो, वहां पर बाहर निकलने का रास्ता है, तुम जा सकती हो।
ऐसा कहते ही वो देवी वहां से गायब हो जाती है और चंदा जितना सोना ले जा सकती थी पेड़ के दूसरे किनारे वाले रास्ते से लेकर अपनी माँ के पास जाती है और अपनी माँ को सारी बात बताती है। चंदा की माँ रात को चंदा के साथ वहां आती है और ढेर सारा सोना चांदी देखकर खुश हो जाती है। चंदा और उसकी माँ उस गांव से चले जाते हैं और एक नए गांव में नया घर बनाकर रहने लगते हैं। चंदा की माँ उसे स्कूल में भर्ती कर देती है। अब चंदा भी बाकी बच्चों की तरह पढ़ने लगती है और उसके पास गीता और मीना से भी अच्छे कपड़े और खिलौने थे और अच्छी सहेलियां भी। अब चंदा और उसकी माँ नए गांव में अपने नए मकान में खुशी खुशी रहने लगते हैं।